दोस्तों, सरसों की फसल इस समय लाभकारी फसल है। यदि आप भी सरसों की फसल करते हैं या करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिएगा। इसमें आपको हम कुछ पॉइंट ऐसे बताएंगे जिससे आपको पूरी जानकारी मिलेगी और यदि इन पॉइंटों पर आपने ध्यान दे लिया तो आपकी जो पैदावार है वो बम्पर मिलेगी। इसके साथ साथ लागत भी आएगी, वो कम आएगी, जिससे आपको मुनाफा ज़्यादा मिलेगा। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो समय पर मिल जाए। तो दोस्तों, सरसों की फसल में जो सबसे पहला जो पॉइंट है, जो सबसे पहला जो आपको कार्य करना है वो करना है बीज का चयन। तो दोस्तों, जो सबसे पहला बिंदु है ये बहुत महत्वपूर्ण है। हमें अच्छे बीज का चयन करना है जिसकी उपज ज़्यादा हो और इस प्रकार के चयन के लिए चैनल पर वीडियो है, उस वीडियो को देख के आप अपनी मनपसंद का बीज चयन कर सकते हैं और अच्छी वैरायटी के चयन करके ही हम ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। अब बात दोस्तों आती है दूसरे पॉइंट की, वो है भूमि का शोधन। तो दोस्तों, भूमि के शोधन के लिए आपको ट्राइकोडरमा लेकर उसे गोबर के खाद में मिलाकर करीब 10-12 दिन रख दें, उसको खेत में मिला दें और उसके बाद सरसों की बुवाई करें तो आपको ज़्यादा पैदावार मिलती है, क्योंकि ये विभिन्न प्रकार के रोगों से जो बचाता है, जो फफूंदी जनित होते हैं, इसके साथ साथ पैदावार भी बढ़ाता है। अब दोस्तों, अब बात आती है तीसरे पॉइंट की, और तीसरा पॉइंट है बीज का शोधन। तो बीज का शोधन भी हमें अवश्य करना चाहिए और बीज के शोधन के लिए दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से कार्बनडाजिम लेकर उसमें हम बीज शोधन करके हमें बीज बोना चाहिए, जिससे हमारा बीज ज़्यादा जमाव होगा और शुद्ध जमाव होगा, पौधे मजबूत निकलेंगे, कुल मिलाकर हमें पैदावार ज़्यादा मिलेगी। दोस्तों, अगला पॉइंट है विभिन्न प्रकार के fertilizers का संतुलित प्रयोग। इसके लिए आप दो बैग लेने हैं सिंगल सुपर फास्फेट के, एक बैग यूरिया और आधा बैग एमओपी, इसका प्रयोग करना है। या आप डीएपी का प्रयोग करते हैं तो एक बैग डीएपी और उसमें 25 किलोग्राम एमओपी लेना है, इसके साथ बुवाई करनी है। या आप जो एनपीके बारह बत्तीस सोलह के साथ बुवाई करना चाहते हैं तो वो आपको 60 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। और इन तीनों खादों में से एक खाद, उसके साथ साथ आपको लेना है पाँच किलोग्राम सल्फर, जो डब्ल्यू जी के रूप में आता है, उसका प्रयोग कर सकते हैं।
यदि आप इनका प्रयोग करते हैं तो आपको सरसों की अच्छी पैदावार मिलेगी। दोस्तों, अंतिम पॉइंट है समय पर फसल की कटाई। जब हमारी फसल की फलियां हैं जब पीली पड़नी शुरू हो जाएं तब हमें इसकी कटाई करनी चाहिए और उसके बाद इसकी थ्रेसिंग करें। और दोस्तों, इसके साथ साथ आपको कुछ और पॉइंटों का ध्यान देना है। यदि आपकी फसल में माहू रोग लग जाता है, जैसे चैपा बोलते हैं, तो उसका भी आपको दवाई का ध्यान देना है। उसके लिए इमिडाक्लोप्रिड नाम की दवाई आती है, उसे एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप अपनी फसल में छिड़काव करके इस रोग से बच सकते हैं। और जो भी रोग आता है उसका समय समय पर ध्यान रखें और इन पॉइंटों का यदि आप ध्यान रखेंगे तो आपको सरसों की बंपर पैदावार मिलेगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना है। अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक लेकर फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।